नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत, मां भारती की लाडलो, आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं DK Sir स्वागत करता हूं। आज का सेशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट और मजेदार होगा, जो आपके Army, agniveer, जीडी, एमईएस और एसएससी Delhi Police के लिए ब्रह्मास्त्र की तरह कार्य करेगा, जिसमें GK GS इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे जो परीक्षा में छपने वाले प्रश्न बिल्कुल ऐसे आते हैं। हर रोज का पेपर आपको सौ सात पंद्रह पे रोज मिलेगा। तो बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करेंगे। एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर कर दीजिए, क्योंकि एज इट इज आपका जो Army जीडी का पेपर आता है, ट्रेडमैन का पेपर आता है, और साथ ही में Delhi Police और एसएससी का एज इट इज जैसा पेपर आएगा वैसा का वैसा पेपर आपको मिलेगा। तो एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए और क्लास का आगाज करते हैं कि अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? 22 अप्रैल, 17 अप्रैल, 14 अप्रैल या 7 अप्रैल। कम समय में सटीक क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, तो एक बार सेशन को शेयर भी कर दीजिए बिना किसी देरी के, और एक बार सभी अपने साथी दोस्तों को जोड़ लीजिए। देखते हैं इसका सबसे पहले अंबेडकर जयंती, बिल्कुल सर इसका राइट ऑप्शन होगा आपका 14 अप्रैल अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। भीमराव अंबेडकर जो आपके संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, बात करते हैं इसके अलावा आपके प्रारूप समिति, इसकी प्रारूप समिति के अध्यक्ष, तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे आपके? भीमराव अंबेडकर थे। इसके अलावा बात करते हैं भीमराव अंबेडकर की, तो जिन्हें आपके जैसा माना जाता है कि संविधान निर्माण के पिता भी कहा जाता है। संविधान निर्माण में कितना वर्ष लगा था आपका? 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन। ठीक है, जो सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन साथ में करवाए जाएंगे, एक क्वेश्चन के साथ 10-10 क्वेश्चन साथ में। इसके अलावा बात करते हैं आपके आगे 7 अप्रैल को और 17 अप्रैल और 22 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? एक बार छाप दीजिए। देखिए 17 अप्रैल बिल्कुल कर्मी मुक्ति दिवस, 17 अप्रैल को कर्मी मुक्ति दिवस। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करें 22 अप्रैल को, 22 अप्रैल को कौन सा? विश्व पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस, अर्थ डे। ठीक है, पृथ्वी दिवस। और 7 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? बिल्कुल बड़ा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत बार पूछा जाता है। 7 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? एसएससी में 3 बार पूछा गया है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। 7 अप्रैल को छाप कर रखना। विश्व स्वास्थ्य संगठन, बिल्कुल मेरे ऑप्शन राइट ऑप्शन आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस। क्या होता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस।
विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है 7 अप्रैल को, छाप के रखना। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगला क्वेश्चन कि लोधी वंश की स्थापना बहलोल लोधी के द्वारा की गई थी, आदिल शाह वंश की स्थापना आदिल शाह के द्वारा की गई थी और चालुक्य या बेगी को जो स्थापना की थी आपके विष्णुवर्धन के द्वारा की गई थी। ठीक है, बिल्कुल सर, बात करेंगे इसके आगे कि डांडिया किस राज्य के प्रसिद्ध लोक नृत्य है, कि डांडिया है जो किस राज्य का आपका प्रसिद्ध लोक नृत्य है, इसके बारे में छाप दीजिए। देखें, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। डांडिया छाप दीजिए एक बार। बिल्कुल मेरे शेर, आपके जो प्रसिद्ध डांडिया है वो गुजरात में खेला जाता है। कहां पे? गुजरात में। इसके अलावा राजस्थान में भी खेला जाता है, राजस्थान के जो मारवाड़ क्षेत्र है वहां पे खेला जाता है। लोक नृत्य ही है जिसमें डांडिया के द्वारा ये डांडिया नृत्य किया जाता है और खेल के रूप में भी जाना जाता है इसको। ठीक है, तो लोक नृत्य आपका गुजरात का, ठीक, और मारवाड़ क्षेत्र राजस्थान में भी इसे डांडिया नृत्य किया जाता है। ठीक है, और डांडिया जिसे रास गुजरात के सबसे लोकप्रिय नृत्य है, लेकिन भारत के, के सभी राज्यों में लगभग ये किया जाता है। ठीक है, बात करेंगे इसके अलावा आगे की क्वेश्चन की बात करेंगे कि आंसू लेक्रिमल ग्रंथि से स्रावित होता है। किसे होता है? लेक्रिमल ग्रंथि होती है आंख के ऊपर से, वहां से नीचे कॉर्निया से होता है वापस, फिर आंसू बाहर निकलते हैं स्टोरेज के अनुसार। तो कौन सी ग्रंथि आंसू की? लेक्रिमल ग्लैंड। ठीक है, छाप के रखना, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। बात करेंगे आगे, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल बिल्कुल, भारतीय संविधान के जो राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली कहां से ली गई मेरे सर? आयरलैंड से ली गई। कहां से? आयरलैंड से ली गई। और आयरलैंड से और क्या लिए गए आपके? नीति निर्देशक तत्व है। क्या लिए गए? नीति निर्देशक तत्व आपके कहां से लिए गए हैं? आयरलैंड से लिए गए हैं। बात करेंगे आप राष्ट्रपति चुनाव प्रणाली की, जो आपके एकल संक्रमणीय मत प्रणाली से होता है। किसे? एकल संक्रमणीय, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा होता है। ठीक है, बिल्कुल सर, लिख लीजिए एक बार साथ में। बिल्कुल अनुच्छेद का पूछा जाए आपको तो अनुच्छेद 55 के अनुसार होता है। किसके अनुसार? आर्टिकल 55। ठीक है, बिल्कुल किसी अगर राज्य में अगर राष्ट्रपति शासन लगाए तो राज्यपाल की सिफारिश पर ही राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, यह भी ध्यान में रखना। संविधान अनुच्छेद 324 के अधीन राष्ट्रपति के जो पद का निर्वाचन करने का अधिकार है भारत के निर्वाचन आयोग में निहित है, यह भी ध्यान में रखना। ठीक है, 324 के तहत बात करेंगे इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर। हाँ, ये आर्टिकल पूछा जाता है 324, आर्टिकल 324 के तहत भारत में बताया गया है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि हरगोविंद खुराना को कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया, यह आपको बताना है। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में।
देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल बिल्कुल, इन 1968 में हरगोविंद खुराना को कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, बात करेंगे इसके अलावा नोबेल पुरस्कार जो साहित्य में सबसे पहले दिया गया था आपके रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया था 1913 में, पत जो आपके गीतांजलि पुरस्कार के लिए दिया गया था, गीतांजलि की जो पुस्तक थी उसके लिए दिया गया था। बात करेंगे इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर कि मेघदूत किसकी रचना है। बिल्कुल बड़ा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट सेशन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है, बहुत बार एग्जाम में भी पूछा गया है। छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में, मेघदूत किसकी है मेरे शेर। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन बताता है। चार ऑप्शन आपके सामने। बिल्कुल मेघदूत है आपकी कालिदास की। किसकी है? कालिदास की है। बात करते हैं आपके तुलसीदास की, तो तुलसीदास की कौन सी रचना आपके सबसे इंपॉर्टेंट है? जो रामचरित्र मानस सबसे ज्यादा, कौन सी है? रामचरित मानस सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा अगर और भी पूछ लिया जाए आपके रामचरित जो विनय पत्रिका है और कवितावली, कवितावली, विनय पत्रिका, यह भी इंपॉर्टेंट है तीन। ठीक है, ये आपके छाप के रखना। इसके अलावा बात करते हैं आपके कौटिल्य के द्वारा रचित पुस्तकें या रचना, तो कौटिल्य के द्वारा रचित ये पुस्तकें कौन सी है? कौटिल्य द्वारा रचित पुस्तकें, यह भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। बिल्कुल अर्थशास्त्र, बिल्कुल सबसे ज्यादा पूछा गया है आपका अर्थशास्त्र किसके द्वारा रचित है? आपके कौटिल्य के द्वारा रचा गया था। ठीक है, अर्थशास्त्र। और इसके अलावा बात करते हैं आपके जो लास्ट ऑप्शन बचा है आपका वेदव्यास जी के द्वारा रचित या पुस्तक या कौन सी है आपके वेदव्यास के द्वारा रचित पुस्तक या ग्रंथ, या वेदव्यास जी के द्वारा किसकी रचना की गई थी? देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल महाभारत की रचना आपके वेदव्यास जी के द्वारा की गई थी। महाभारत की रचना किसके द्वारा की गई थी? आपके वेदव्यास जी के द्वारा की गई थी। बात करें अगले क्वेश्चन की ओर कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष नियुक्त किए जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? भगत सिंह, नागेंद्र सिंह, डॉक्टर हर हरपाल या इनमें से कोई नहीं। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है।
अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रथम अध्यक्ष, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर जो आपके अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति डॉक्टर नागेंद्र सिंह, ठीक है, बिल्कुल सर ये आपका राइट ऑप्शन होगा। बात करेंगे इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, थ्री स्टार क्वेश्चन, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, छाप के रखना इस क्वेश्चन को। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है मेरे शेर। बिल्कुल बिल्कुल मेरे शेर रोहित, अंकित, सुधांशु, शंकर, फौजी भाई, बिल्कुल बिल्कुल आप सभी का राइट ऑप्शन है। जी हां, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना आपका जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी बहुत बार पूछी जाती है, जो पंजाब के सतलज नदी पर, कहां पे ये कहां पे है? पंजाब में है, ठीक है। पंजाब में कौन सी नदी पे? सतलज पर, पंजाब के सतलज नदी के ऊपर घाट पे स्थित भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। और यह राजस्थान, पंजाब, हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। किस किस की है आपकी? प्लस राजस्थान, पधारो पधारो नी मारे देश राजस्थान, ठीक है। बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से कौन से खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं होता है? तो कौन से खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं होता है मेरे शेर? चाप दीजिए एक बार कमर कस के राइट ऑप्शन, बिल्कुल कमर कस लीजिए, एग्जाम बहुत नजदीक आ गया आप सभी का। एमएस की भर्ती भी आ चुकी है, आपकी आरपीएफ की भर्ती भी आ चुकी है, राजस्थान पुलिस की भी भर्ती आ चुकी है, सभी भर्तियां आ चुकी है, क्योंकि जनवरी में आपके चुनाव होने हैं और जनवरी से पहले पहले आपके सारे एग्जाम वापस कंडक्ट करवाएगी आपकी जितने भी भर्तियां हैं सारे के सारे। बिल्कुल agniveer का भी नई वैकेंसी आ चुकी है, नवंबर में उसका एग्जाम है, तो कमर कस लीजिए। किसी भाई का किसी कारणवश सिलेक्शन नहीं हुआ है इस बार, तो इस बार होना हंड्रेड परसेंट संभव है, तो जुड़ जाए अपनी GuruKul Army टीम से। पहली बार में सैकड़ों सिलेक्शन देख रही है, कीर्तिमान स्थापित किया है आपकी GuruKul Army टीम ने। बिल्कुल रोहित, अंकित, सुधांशु, आप सभी का स्वागत है। बिल्कुल बिल्कुल आप सभी का आशीर्वाद यूं ही बना रहे ऊपर वाले का। बिल्कुल किस में इस्तेमाल नहीं होता है गेंद का आपका? बैडमिंटन में नहीं होता है, टेनिस में होता है, क्रिकेट में होता है और फुटबॉल में होता है, ठीक है। क्रिकेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना आपका, इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा, क्योंकि आईपीएल से रिलेटेड रहता है जो हर एग्जाम में देखने को मिलता है करंट से, ठीक है। ये छाप के रखना, बार बार हम आपको बताते हैं। इसमें हमने बताया था 2023 का, और 2023 में एक इंपॉर्टेंट बात और है आईपीएल से, जो महिलाओं का आईपीएल भी था 2023 का, वो भी स्टार्ट हो चुका है पहली बार 2023 में। और विजेता कौन सी रही थी आपकी? बंबई। कौन रही थी? बंबई। और 2023 में अगर पुरुषों की पूछी जाए तो तब कौन सी होगी आपकी? चेन्नई। कौन सी होगी? चेन्नई होगी, सीएसके।
ठीक है, अगर उपविजेता की पूछी जाए आपके महिलाओं की, तो महिलाओं में उपविजेता टीम कौन सी थी आपकी? दिल्ली थी मेरे शेर। क्या थी? दिल्ली थी। ठीक है, और पुरुषों में अगर उपविजेता पूछी जाए तो कौन सी थी आपकी? गुजरात जायंट्स थी। ठीक है, पर्पल कैप धारी कौन थे आपके? पर्पल कैप और आपके orange cap, purple cap Mohammed Shami, orange cap आपके शुभमन गिल। ठीक है, बिल्कुल सर, दोनों ही आपके गुजरात जायंट्स से थे। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? गुरु नानक देव, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती या राजा राममोहन राय? देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। आप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में, वेदों की ओर लौटो। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल बिल्कुल, वेदों की ओर लौटो आपके स्वामी विवेकानंद के द्वारा ये नारा दिया गया था। किसके द्वारा दिया गया था? आपके स्वामी विवेकानंद के द्वारा ये नारा दिया गया था। और बात करते हैं दयानंद सरस्वती की, जो भारत के, जो आधुनिक भारत है, आधुनिक भारत के चिंतक कहा जाता है। इसके अलावा इसे आधुनिक भारत के जो आपके चिंतक के अलावा इन्होंने आर्य समाज की भी स्थापना की थी। किसकी की थी? आर्य समाज की। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आपके स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। ठीक है, बिल्कुल, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा अगर आप बात करें आपके आगे गुरु नानक देव की, किसकी बात करें? गुरु नानक देव की बात करें तो इन्होंने किसकी स्थापना की थी? नानक जो सिखों के जो प्रथम गुरु थे, किसके? सिखों के। यह भी ध्यान रखना, गुरु नानक देव सिखों के प्रथम गुरु। ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा अगर बात करें आज के नानक शाह नामों से संबंधित करते थे इन्हें, नानक देव जी या बाबा नानक। बिल्कुल, जन्म तारीख ऐसे पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनसत्तर को नानक साहिबा पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ था और करतारपुर पाकिस्तान में ही इनकी मृत्यु 22 सितंबर पंद्रह सौ उनचालीस को हुई थी आपके गुरु नानक देव की। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करेंगे इसके अलावा आपके राजा राम मोहन राय की, तो इनकी बात कर लेते हैं तो राजा राम मोहन राय को ब्रह्म समाज की, किसकी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। इसके अलावा आप बात करते हैं एक सती प्रथा होती है, सती प्रथा थी, उसको उन्मूलन के लिए सबसे बड़ा अगर योगदान था वो आपका किसका था? राजा राम मोहन राय का। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो प्रत्यक्ष कर का कौन सा उदाहरण है यह आपको बताना है।
देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुंदर भी आएगा, यू रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो मेरे शेर आपके जो प्रत्यक्ष कर है वो आपके इनमें से केवल आयकर एक प्रत्यक्ष कर है, बाकी सीमा शुल्क सेवा कर कोई भी इनमें प्रत्यक्ष कर नहीं है मेरे शेर। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि हरियाणा किसकी राजधानी है? चंडीगढ़, पणजी, लखनऊ या जयपुर? बिल्कुल कम समय में सटीक क्वेश्चंस। बिल्कुल मेरे शेर हरियाणा आपकी चंडीगढ़ की राजधानी है। इसके अलावा हरियाणा और किसकी है? आपके पंजाब की। किसकी? पंजाब की। राजधानी भी कौन सी आपकी? चंडीगढ़ है। ठीक है, गोवा की रणजी कौन सी आपकी? गोवा की, गोवा की रणजी हो गई पणजी। ठीक है, इस तरीके से याद रखना, गोवा की राजधानी पणजी, कैपिटल हो गई पणजी। बात करेंगे लखनऊ किसकी है? यूपी की। ठीक है, बात करेंगे जयपुर किसकी है? आरजे। किसकी? आरजे, राजस्थान की। ठीक है, आधारो नहीं हमारे देश। आगे की ओर चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसने किया था? बड़ा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट, छाप लीजिए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल उसका दयानंद सरस्वती था। सॉरी, जो इसका जो हमने किया था आपके वहां पे कौन सा किया था हमने? दयाकर सरस्वती के द्वारा, कि जो वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था, इसके बारे में हमने पूछा था। वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती। और आर्य समाज की स्थापना भी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। ठीक है, बिल्कुल सर छाप के रखना, ये मिसप्रिंटिंग हो गई, इंसान से गलती होती है, फिर भी गलती सुधार ली, वापस क्वेश्चन वही दिमाग में घुमा और आ गया समझ में। तो संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, एम एन राय या बी आर अंबेडकर। बड़ा इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। चार ऑप्शन आपके सामने जो औपचारिक रूप से आपके प्रतिपादन के द्वारा पूछा जाता है।
तो छाप दीजिए एक बार। संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन। बिल्कुल संविधान सभा का जो विचार किया था आपके 1934 में, कब किया गया था? 1934 में, 1934 में अहमद राय के द्वारा किया गया था। ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा अगर बात करें आपके औपचारिक रूप से मांग कब की गई थी? आपके पहली बार जो मांग की गई थी अठारह में की गई थी, जो बाल गंगाधर तिलक ने भी उस टाइम हटाई गई, उठाई गई थी ये बात। ठीक है, बिल्कुल सर। अड़तीस में नेहरू जी के जो संविधान बनाने में भी उन्होंने अड़तीस में नेहरू के द्वारा भी इसके बारे में विचार विमर्श का निर्णय लिया गया था। बात करेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल एक REASONING का क्वेश्चन भी उसमें साथ में पूछा गया था, वो कौन सा था उसमें? उसमें पूछा गया था आठ तीस का दर्पण समय पूछा गया था। तो आठ तीस का दर्पण समय क्या होता है, सभी बच्चे एक बार कमेंट सेशन में छाप दीजिए, देखें आपके लिए इंपॉर्टेंट। और एक क्वेश्चन आपके साथ ही में एक क्वेश्चन और ऐड करवा देते हैं उतने में कि आपका वो दर्पण का ही पूछा था और उसमें पूछा था आपका नाम, धर्म नाम था और धर्म का दर्पण प्रतिबिंब पूछा था। तो दर्पण प्रतिबिंब क्या होता है, यह दोनों का राइट ऑप्शन बताना एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में छाप दीजिए। बिल्कुल सर, दर्पण प्रतिबिंब आठ तीस का दर्पण प्रतिबिंब, बिल्कुल सर दर्पण प्रतिबिंब देख लेते हैं। सूत्र हमने क्या लगाया था, ग्यारह साठ का, कौन सा लगाया था? ग्यारह साठ का लगाया था और ग्यारह साठ में आपके आठ तीस करना है, तो साठ में से तीस गए, कितने बचे आपके? तीस बचे सर। और आठ से फिर नौ दस ग्यारह, कितने? नौ दस ग्यारह, तीन बचे, कितना हो गया? तीन तीस। तो ग्यारह साठ का माइनस निकाला आठ तीस है आपका तीन तीस बच गया। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा आपका तीन तीस। क्या होगा? तीन तीस इसका राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, बात करें धर्म का दर्पण प्रतिबिंब, तो दर्पण प्रतिबिंब हमने पहले ही पढ़ा था। दर्पण में क्या होता है? दायां का भाग बायां और बायां भाग क्या होता है? दायां। ठीक है, ऐसा ही तो पढ़ा था, तो बिल्कुल छाप लेते हैं कि दायां भाग बायां, तो इसका दायां भाग बायां हो गया गुरुजी। ठीक है, एच का ऐसे का ऐसा रहेगा क्योंकि दायां भाग बायां, बायां भाग दायां का तो सेम हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। ए का पूछा जाए तो ए बी ऐसा हो जाता है, दायां भाग बायां, बायां भाग दायां। इसका पूछा जाए तो इसका जरूर होगा चेंज। ठीक है, और एम का एज इट इज एज रहेगा। अगर इसमें पूछ लिया जाए, ये तो हो गया आपका दर्पण प्रतिबिंब। अगर पूछ लिया जाता है आपको जल प्रतिबिंब, तो जल प्रतिबिंब इसका क्या होगा ये बता दीजिए यहां पे।
जल प्रतिबिंब। तो गुरुजी इसका होगा डी एच टी जे रहेगा। जल में क्या होता है, नीचे का भाग क्या होता है, ऊपर, कहां होता है, ऊपर, और ऊपर का भाग कहां होता है, नीचे। तो नीचे वाला ऊपर चला जाएगा तो एच टी जैसा का रहेगा, एच भी ऐसा का ऐसा रहेगा, ए उल्टा हो जाएगा, ठीक है। गुरुजी आर भी क्या होगा, नीचे भाग वाला भाग ऊपर, ऊपर वाला भाग नीचे हो जाएगा, कहां हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, ठीक है। गुरुजी ऐसा हो जाएगा। एम क्या होगा गुरुजी, ये होगा डब्ल्यू जैसा हो जाएगा, ठीक है। ये होगा आपका जल प्रतिबिंब, ठीक है, बिल्कुल सर। ये थी आज की क्लास। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ तंदुरुस्त होंगे और मेहनत करते लग जाइए, क्योंकि समय आपके पास बहुत कम बचा है। इस बार आपको मौका भुनाना है, बिल्कुल आपके पास ये शानदार मौका है। इस मौके पे आपको चौका मारना है मेरे सिर। सिलेक्शन आपका इस बार होना हंड्रेड परसेंट है। आप जुड़ जाए हमारे Gurukul Army टीम से। हमारा काम है कि आपका सिलेक्शन करवाना, हर घर में फौजी हो अपना और हर घर में सिलेक्शन हो अपना, यह हमारा पर्पज लक्ष्य है, ठीक है। इसी के बीच आपके इस क्लास के बीच इजाजत लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।